handvo का नाम सुनते ही मेरे मुंह में तो पानी आ जाता है, क्योंकि handvo मुझे बहुत ही पसंद है और स्पेशली जब handvo मेरी मम्मी के हाथ से बना होता है तब वो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए आज बनाते हैं handvo, और वो भी मेरी मम्मी के स्टाइल से। मेरी मम्मी एकदम ट्रेडिशनल तरीके से handvo बनाती थी, तो आज मैं वही तरीके से handvo बनाऊंगी। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो handvo बनाने के लिए सबसे पहले हमें handvo का बैटर बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए हमें चाहिए चार कप चावल, दो कप चने की दाल और एक कप हमें चाहिए उड़द की दाल। चावल आप कोई सा भी ले सकते हो जिससे आप चावल बनाते हो, खिचड़ी बनाते हो। तो यहाँ पे मैंने जिससे मैं खिचड़ी बनाती हूँ वो वाले चावल मैंने लिए हैं। और चावल और दाल को मैंने अच्छे से दो से तीन बार जब तक कि पानी क्लीन ना आने लगे तब तक मैंने उसे धो लिया है। चलिए अब चावल और दाल को हमें भीगने के लिए छोड़ देना है कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए। तो उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगे और उसे पाँच से छः घंटे के लिए हम भीगने के लिए छोड़ देंगे। तो आप देख सकते हो कि पाँच से छः घंटे में दाल और चावल अच्छे से भीग गए हैं। चलिए अब दाल और चावल को हमें ग्राइंड कर लेना है। तो एक मिक्सिंग जार में मैंने थोड़ा सा दाल और चावल ले लिया है। आधा कप जितना मैंने दही लिया है, लेकिन आधे में से आधा मैंने दही इसके अंदर ऐड किया है। एकदम खट्टा वाला दही लेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो इसके अंदर हमें कम से कम पानी का यूज़ करना है। थोड़ा सा हम चला लेंगे मिक्सचर को और ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो इस तरह हमें बैटर रेडी करना है। तो ये लीजिए बैटर हमारा रेडी है। तो आपको मैं दिखाती हूँ कि हमें कितना इसे दरदरा रखना है। तो ये देखिए इतना दरदरा बैटर हमारा होना चाहिए। इसे हमें एकदम महीन नहीं पीसना है, इतना दरदरा हमें उसे रखना है, तभी हमारा handvo बहुत ही बढ़िया बनेगा। चलिए बैटर को मैं निकाल लेती हूँ एक पतीली में और जो बाकी बचे दाल और चावल है उसे भी हमें पीस लेना है। तो कप में जितना दही बचा था, आधा कप हमने दही लिया था, तो सारा दही इसके अंदर ऐड कर देंगे, थोड़ा सा पानी और फिर से हम इसे चला लेंगे। तो ये लीजिए बैटर हमारा एकदम रेडी है। बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसे ढक कर हम पाँच से छः घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए छोड़ देंगे। बारिश के मौसम में और सर्दियों में इसे फर्मेंट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है और अगर आप गर्मियों में handvo बना रहे हो तो दो से तीन घंटे में अच्छे से फर्मेंट हो जाता है। चलिए पाँच से छः घंटे हो चुके हैं और मैं आ गई हूँ अपने किचन में और आप देख सकते हो कि बैटर हमारा अच्छे से फर्मेंट होके एकदम रेडी हो चुका है। तो बैटर को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम करेंगे बाकी की तैयारियाँ। तो बैटर को ढककर अभी रख देंगे साइड में और यहाँ पे मैं लेके आ गई हूँ लौकी। तो आज हम handvo के अंदर सिर्फ लौकी का यूज़ करेंगे क्योंकि मेरी मम्मी handvo के अंदर खाली लौकी ही ऐड करती थी। मैं कभी कभार इसके अंदर और भी वेजिटेबल्स ऐड करती हूँ, जैसे कि गाजर हो गया, स्वीट कॉर्न हो गए, कभी कभार मैं बीटरूट भी ऐड करती हूँ, लेकिन आज सिर्फ लौकी ऐड करेंगे क्योंकि आज मैं मेरी मम्मी के स्टाइल से handvo बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन चार सौ से पाँच सौ ग्राम जितनी लौकी ली है। ये मीडियम साइज़ की एक लौकी है और इसे मैंने पहले अच्छे से धो लिया है और उसके बाद छील लिया है और अब इसे मैं चॉप कर लूँगी। तो मेरे पास इस तरह का चॉपर है तो मैं इसे चॉप कर रही हूँ। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप इसे ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हो। और एक बात कि यहाँ पे लौकी हमें थोड़ी सी पतली वाली पसंद करनी है क्योंकि मोटी वाली लौकी में बहुत सारे बीज होते हैं, उसे आप चॉप करोगे या फिर ग्रेटर से ग्रेट करोगे तो भी बीज रह जाते हैं और वो खाने में अच्छे नहीं लगते हैं।
तो यहाँ पे पतली लौकी हम लेंगे। चलिए यहाँ पे बातों बातों में मैंने लौकी को एकदम अच्छे से चॉप कर लिया है, एकदम बारीक चॉप कर लिया है। और अब ये जो बैटर है उसके अंदर डाल देंगे लौकी। तो लौकी को पहले फटाफट से डाल देंगे क्योंकि लौकी जल्दी से काली पड़ जाती है तो ज़्यादा देर उसे बाहर नहीं रखेंगे। मतलब कि बैटर के अंदर डाल के उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि वो काली ना पड़े। तो चलिए लौकी को मैंने डाल दिया है बैटर के अंदर और अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब मैं फ्रिज से लेके आ गई हूँ अदरक और मिर्च, क्योंकि इसके अंदर हमें बहुत सारी अदरक, मिर्च और लहसुन चाहिए। तो यहाँ पे मैंने इस तरह की तीखी वाली मिर्च ली है, इसे हम लविंगिया मिर्च बोलते हैं। तो आप जितना तीखा खाना पसंद करते हो उतनी मिर्च आप ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन चार से पाँच तीखी वाली मिर्च ली है, एक छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है और आठ से दस कली मैंने ले लिया है लहसुन। और अब इसे भी मैंने चॉप कर लिया है। आप अगर चाहो तो इसको कूट कर इसकी पेस्ट बनाकर भी इसे यूज़ कर सकते हो। चलिए अब यहाँ पे मैंने ले ली है एक छोटी सी खांडनी और इसके अंदर हम डाल देंगे बहुत सारी मूंगफली, क्योंकि ये जो handvo है उसके अंदर मूंगफली का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। स्पेशली मुझे हांडवे के अंदर मूंगफली बहुत अच्छी लगती है तो मैं थोड़ी सी ज़्यादा ही लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन एक मुट्ठी जितनी मूंगफली ली है और इसे इस तरह से कूट लिया है। मूंगफली के तीन से चार पीसीस हो उतना ही हमें कूटना है, ज़्यादा हम एकदम बारीक नहीं कर लेंगे। मूंगफली मुझे थोड़ी सी कम लग रही थी तो मैंने थोड़ी सी और ऐड की है और उसे भी मैंने कूट लिया है। तो यहाँ पे सारे मूंगफली को मैंने अच्छे से कूट लिया है और अब इसके छिलके भी हम उतार लेंगे। चलिए छिलके भी उतर के रेडी हैं और अब मैं लेके आ रही हूँ handvo बनाने के लिए कुकर। तो यहाँ पे मेरे पास इस तरह का handvo का कुकर है। जो गुजरात से हैं उन्हें पता होगा handvo का कुकर कैसा होता है। तो कुकर होता है और उसके नीचे इस तरह की एक ट्रे होती है, उसके अंदर हम भर, उसके अंदर हमें भरनी होती है मिट्टी। तो मिट्टी हम एकदम बारीक वाली नहीं भरेंगे, जो दरदरी वाली मिट्टी आती है जिसे हम रेत बोलते हैं, वो रेत इसके अंदर यूज़ होती है। तो रेत को हमें पानी से भिगा लेना है, एक्सेस वाटर हम निकाल लेंगे और गैस के ऊपर जो छोटा वाला बर्नर होता है, सबसे छोटा वाला, उसके ऊपर हम ये स्टैंड को रख देंगे और इसे एकदम लो फ्लेम पे हम गर्म होने के लिए रख देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा वाटर है वो भी उड़ जाए। चलिए अब ये जो कुकर है उसे हमें तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेना है और ये जो ट्रे हमने रखी है गर्म होने के लिए उसके अंदर से भाप निकलने लगी है, मतलब कि एक्सेस वाटर उड़ गया है। अगर पानी होगा तो उसके छींटे कुकर के अंदर उड़ेंगे और मिट्टी भी उसके अंदर आ जाएगी, तो उसका हमें खास ध्यान रखना है। चलिए कुकर को मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। यहाँ पे एक छोटी सी पतीले में मैंने पाँच से छः चम्मच जितना तेल लिया है। तेल गर्म होते ही उसके अंदर डाल दी है एक चम्मच भर के राई, थोड़े से करी पत्ते, हींग और ये जो मूंगफली हमने क्रश की थी उसे हम इसके अंदर डाल देंगे। मूंगफली थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन होने लगे उसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे अदरक मिर्च लहसुन का पेस्ट। और अब इसे हमें दो से तीन मिनट एकदम लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेना है जब तक कि अदरक मिर्च लहसुन की अच्छे से खुशबू ना आने लगे। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे आधा चम्मच भर के हल्दी और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। अब गैस की फ्लेम को हमें ऑफ कर लेना है। हल्दी हम अभी ऐड करेंगे तो हल्दी का बहुत ही बढ़िया कलर आएगा हांडवे के अंदर।
चलिए अब ये जो मिक्सचर हमने रेडी किया है, जो वघार हमने रेडी किया है, वो डाल देंगे इस बैटर के अंदर और इसे फटाफट से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए कलर कितना बढ़िया आया है। चलिए अब बैटर के अंदर हम डाल देंगे नमक, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डाल देंगे और फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बैटर हमारा एकदम रेडी है। इसे एक बार मैं टेस्ट कर लेती हूँ कि कितना खट्टा है, कितना नमक कम है। और अब ये जो handvo है वो हमें थोड़ा सा खट्टा मीठा पसंद है, तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा गुड़ ऐड किया है। एकदम बारीक वाला गुड़ लेंगे। अगर आपको एकदम खट्टा handvo चाहिए तो आप गुड़ को स्किप कर सकते हो। और अब इसके अंदर ऐड कर देंगे इनो का एक पैकेट और इसे एकदम हल्के हाथों से बराबर से मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए बैटर हमारा एकदम रेडी है। और अब ये जो कुकर है वो भी अच्छे से गर्म हो गया है। अब ये इस बैटर को हमें इसके अंदर कुकर के अंदर डाल देना है। तो सारा बैटर इसके अंदर हम डाल देंगे और इसे थोड़ा सा इस तरह फैला लेंगे, क्योंकि बैटर हमारा थोड़ा सा थिक है तो इसे इस तरह हमें फैला लेना है। और अब मैंने फिर से वही वाली पतीली ले ली है और उसके अंदर दो से तीन चम्मच भर के मैंने डाल दिया है तेल। तेल गर्म हो रहा है तब तक मैंने यहाँ पे निकाल ली है एक लाल सूखी मिर्च और एक तेज़पत्ता, क्योंकि हांडवे के ऊपर हम फिर से वघार करने वाले हैं ताकि हांडवे का टेस्ट डबल हो जाए। तो तेल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो गया है तो उसके अंदर मैंने डाल दिया है एक चम्मच भर के तिल और ये जो खड़े मसाले जो हमने निकाले थे वो डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर लेंगे और अब ऊपर से डाल देंगे एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर और इस वघार को हम डाल देंगे हांडवे के ऊपर। हांडवे के ऊपर इस तरह तड़का लगाने से हांडवे का टेस्ट डबल हो जाता है। और अब ऊपर से मैंने थोड़े से तिल और छिड़क दिए हैं, क्योंकि ये तिल वाला लेयर मेरे बच्चों को बहुत ही पसंद है। चलिए अब कुकर का ढक्कन लगा देंगे और एकदम लो फ्लेम पे इसे एक घंटे के लिए हम पकने के लिए छोड़ देंगे। एक घंटे बाद इसे हम चेक करेंगे। तब तक हम बना लेते हैं लहसुन की चटनी हांडवे के साथ खाने के लिए। तो यहाँ पे लहसुन की चटनी बनाने के लिए एक मिक्सी जार में मैंने आठ से दस कली लहसुन ले लिया है, थोड़ा सा नमक ऐड किया है, तीन से चार चम्मच भर के मैंने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, थोड़ा सा पानी ऐड किया है और इसे पीस लिया है। और अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाना है और इसे पीसते जाना है जब तक कि एकदम महीन पेस्ट हमें ना मिल जाए। तो ये लीजिए पेस्ट हमारी एकदम रेडी है। अब ले लेंगे एक छोटी सी पतीली, उसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच भर के घी। घी अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद इसके अंदर डाल देंगे ज़ीरा। आधा चम्मच जीरा मैंने लिया है। जीरा अच्छे से फूट जाए उसके बाद उसके अंदर डाल देंगे ये वाली पेस्ट और इसे अच्छे से भून लेंगे। दो से तीन मिनट हमें इसे भून लेना है। उसके बाद जार के अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और वो पानी हम डाल देंगे चटनी के अंदर और इसे हम अच्छे से उबाल लेंगे। थोड़ा सा नमक हम एडजस्ट कर लेंगे, थोड़ा सा कम लग रहा था मुझे। चलिए अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है और इसे हमें उबालना है। तकरीबन आठ से दस मिनट हम इसे उबालेंगे तो इसके ऊपर से घी छूटने लगेगा। घी छूटने लगे तब समझ लेना है कि हमारी चटनी एकदम रेडी है।
और अब एक घंटा हो चुका है तो चलिए हांडवे को चेक कर लेते हैं। तो इस तरह चाकू इसके अंदर डालेंगे और देख लेंगे। चाकू एकदम क्लीन निकले तो समझ लेना है कि हांडवा एकदम रेडी है। गैस की फ्लेम को हमें ऑफ़ कर लेना है और हांडवे को हमें थोड़ा ठंडा होने देना है, मतलब कि आधा घंटा हमें उसे ठंडा होने देना होगा, उसके बाद ही हम उसे कट करेंगे। अगर आप गर्मा गर्म ही इसे निकालोगे तो हांडवा एकदम अच्छे से नहीं निकलेगा, टूट जाएगा। तो यहाँ पे आधा घंटा हो चुका है और हांडवा थोड़ा बहुत ठंडा हो गया है तो मैंने इसके पीसेस निकाल लिए हैं। आप देख सकते हो कि कितने ईजिली इसके पीसेस निकल रहे हैं और हांडवा हमारा एकदम रेडी है। इसे हम सर्व कर लेते हैं कच्चे मूंगफली के तेल और लहसुन की चटनी के साथ। आपको मैं दिखाती हूँ कि हांडवा कितना सॉफ्ट बना है, तो आप देख सकते हो कि एकदम सॉफ्ट और एकदम स्पॉन्जी हांडवा बन करके रेडी है। तो यहाँ पे मैंने मेरी मम्मी के स्टाइल से हांडवा बनाया है, एकदम परफेक्ट हांडवा बना है। अगर आप भी ये मेज़रमेंट फॉलो करोगे तो आपका भी हांडवा एकदम परफेक्ट बनेगा। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर रेसिपी पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर करना और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करना। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।